नमस्कार दोस्तों, Caution Study के ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हाल ही में UPPCL TG2 का एग्जाम होने वाला है और कंप्यूटर के सेशन में पास होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम कंप्यूटर के कुछ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं। तो जो भी दोस्त अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ये क्लासेज अगर आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। आज के अपने पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है, पहला कंप्यूटर माउस को किसने बनाया था? तो इसमें राइट आंसर बताओगे डगलस एंजलवर्ट ने। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे गणना के सिद्धांत पर कार्य करता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास कि, किस संस्था ने किया था? तो बताओगे सी डेक ने किया था। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सबसे तेज कौन सा है? निम्नलिखित में से तेज कौन सा है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? बताओगे रजिस्टर है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि किसने पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर एनक को बनाया था? तो एनक को बनाने वाले कौन है? मैंने बताया बता दिया कि professor Eckert and John Mauchly हैं। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है डॉट मैट्रिक्स किस किस्म का है? ये जो उपकरण है ये किस किस्म का है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? बताओगे सी प्रिंटर है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कीबोर्ड में फंक्शन की की संख्या कितनी होती है? तो बताओगे बारह होती है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंट होता है? तो उस प्रिंटर का क्या नाम है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा एलाइन लाइन प्रिंटर होता है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? इसमें ये बताना है कि इनपुट डिवाइस कौन सा नहीं है, तो इसमें बताओगे मॉनिटर इनपुट डिवाइस नहीं है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है सर्वाधिक तेज गति वाला प्रिंटर कौन सा है? सबसे अधिक तेज गति वाला प्रिंटर कौन सा है? तो सत्तर में तो बताओगे option number A laser printer होता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है कि C D C L D L C D का पूरा नाम क्या होता है? एल सी डी का पूरा नाम बताओगे तो कहोगे लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले होता है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? सबसे तेज कंप्यूटर की बात कर रहा है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सुपर कंप्यूटर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो जो माइक्रो प्रोसेसर है वो किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? बताओगे चतुर्थ पीढ़ी का। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि भारत में निर्मित परम कंप्यूटर किस किस प्रकार का कंप्यूटर है? तो ये बताओगे कि ये एक सुपर कंप्यूटर है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है कि गणना संयंत्र अबाकस का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो अबाकस का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो बताओगे चीन में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आई एम ए सी एक प्रकार का है। तो आई एम ए सी एक प्रकार का क्या चीज़ है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? बताओगे मशीन है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है चुंबकीय डिस्क पर किस परत, किस पदार्थ की परत होती है? तो चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? सतहत्तर में तो बी हो जाएगा, आयरन ऑक्साइड की होती है।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया था? तो इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया था? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा किल्बी ने। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा जोसेफ मैरी ने किया था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान के बारे में कहता है तो यहाँ पर वान न्यूमान की है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, एनालिड इंजन का निर्माण किसने किया था? तो एनालिटिक इंजन का निर्माण किसने किया था? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे, option number B Charles Babbage हो जाएंगे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर जो है पैकमैन नामक जो है प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बना है? तो ये कंप्यूटर किस काम के लिए बना है? तो बताओगे खेल के लिए बना है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसने किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था? तो मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किसने किया था? तो बताओगे ब्लेज पास्कल ने किया था, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, किसने पंच कार्ड का आरंभ किया था? तो पंच कार्ड का आरंभ किसने किया था? तो इसमें राइट आंसर बताओगे इनमें से कोई नहीं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कंप्यूटर के बुनियादी संरचना का विकास किया था तो किसने किया था? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बताओगे चार्ल्स बेबेज हो जाएंगे, राइट आंसर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है इनमें से कौन सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसमें छियासी में राइट आंसर बताओगे option number B super computer है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सामान्य रूप से प्रयुक्त किया जाने वाला प्रथम कंप्यूटर कौन सा है? सॉरी, सामान्य रूप से प्रयोग किया जाने वाला कंप्यूटर कौन सा है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे digital computer, option number D सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है क्राई क्या है? क्राई क्या है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे सुपर कंप्यूटर है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मल्टी प्रोसेसिंग का प्रयोग किस पीढ़ी में के कंप्यूटर से शुरू हुआ था? सॉरी दोस्तों, मल्टी प्रोसेसिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हुआ था? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे ऑप्शन नंबर डी तृतीय पीढ़ी के। दोस्तों मेरे गले में थो, थोड़ी सी प्रॉब्लम है जिससे बोलने में थोड़ी समस्या आ रही है, तो अपना कंप्रोमाइज़ कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है कि विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? तो विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? तो यहाँ पर हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का निर्माण क्या था? तो भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का निर्माण क्या है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे सिद्धार्थ है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एलडीपी क्या है? सॉरी ईडीपी क्या है? ईडीपी की बात करते हैं तो ईडीपी यहाँ पर जो है इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कंप्यूटर की सूचना किसे कहा जाता है? कंप्यूटर में सूचना किसे कहा जाता है? तो 93 में कहोगे एकत्रित डेटा को, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है कि कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे ऑप्शन नंबर डी चिन्ह व संख्यात्मक सूचना को कहा जाता है।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण की बात करता है तो बताओगे सीपीयू के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? तो छियानवे में कौन सा आंसर हो जाएगा बताओगे इनपुट होता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है? तो डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ कह रहा है तो बताओगे वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है कि एटीएम क्या है? एटीएम के बारे में बात करता है तो एटीएम क्या चीज़ है तो बताओगे बिना स्टाफ के नकदी देने वाला एटीएम कहलाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कंप्यूटर प्रोसेसर द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं, तो क्या चीज़ परिवर्तित किए जाते हैं बताओगे डेटा को परिवर्तित किए जाते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को इन इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है उसे क्या कहते हैं? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा प्रोसेसर, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ये वाला दोस्तों क्वेश्चन आप लोगों को होमवर्क के लिए दिया जा रहा है। इसमें कह रहा है कि प्रथम गणना यंत्र कौन सा है, तो प्रथम गणना यंत्र कौन सा है, इसमें जो राइट आंसर होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों गला, गला में थोड़ी सी खराश होने कान होने के कारण बोलने में असमर्थ हैं, तब पर भी मैं आपके लिए क्वेश्चन करवाए हुए हैं। ये क्लासेज आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इसी के साथ में ये सेशन ही समाप्त करते हैं, अगले सेशन में पुनः मिलेंगे। नमस्कार।